सुशान सिंग रागपूर्ट केस में सुशान को न्याय दिलाने के लिए अंकिता ने एक एहम भूमिका निभाई है जी हाँ सुशान के निधन के बाद अंकिता जो है दो बार पटना गई थी सुतरों के मुताविक वो दो बार पटना गई परिवार से मिली श्वेता से मिली और जितनी भी चैट थी उनके पास वो उन्होंने सारी की सारी परिवार को उपलब कराई एक और बात मैं आपको बताने जा रही हूं जो आपको चोका सकती है सुशांत के परिवार जो है जब उनको अंकिता से पता चला कि उनके पास वो सारी चैट है बिल्कुल भी खुछ नहीं, इस रिष्टे को खत्म करना चाते हैं, क्योंकि रिया उन्हें हैरिस करती है, और जब वो पहली बार घर गई, पिता को और वहन को ये चैट देने के लिए, बताने के लिए, तो परिवार ने इस बात को बताया कि उनको भी ऐसा लगता है, उनको भी शक है, उनके पास भी बहुत सबूत है, और उसके बाद, अंकिता ने सुषान के कुछ कॉमन फ्रेंड से भी बात की, ऐसा सूतरों के मताबिक पता चला है, और जो जो जिटनी भी डिटेल्स थी, उनको इखटा करके, वो दुबारा फिर से गई थी, पटना में और वहा पतना गई थी, सुषान के निधन के बाद, और उसी समय जो है, अंकिता ने श्वेता से मुलाकात की, और सारी चाट जो थी, सुषान की और उसके बीच की, वो सारी श्वेता को बताई, और वो जो प्रूफ अप देचाट बिट्वीन अंकिता एं सुषान है जो बीन शेर पतना गई थी, तो अंकिता जो है, वो भले ही चुप थी, लेकिन वो चुप रहे बहुत बड़े काम कर रही थी, सुषान के साथ जो जो चीजे हुई, जो जो उन्हें पता था, उन सारी चीजों को इखटा कर रही थी, और कर जब परिवार ने जैसे ही F.I.R. डाली, अंकिता ने पोस भी डाला था, तुरुथ विन्स, इतना ही नहीं, उसके बाद जो है, उन्होंने जब शुटा ने राफ को पोस जाला तो उस पर अंकिता ने भी लिखा, अंकिता ने डाला तो शुटा ने लिखा कि सच्चाई हमेशा साथ देगी हुई, भगवान हमारे साथ है, तो इस तरह से उनका परिवार के साथ जो संपक्ए लगातार बना हुआ है, और अंकिता ने इस पूरे केस में काफी एहम भुमी का निभाई है परिवार के साथ वो खड़ी रही है और परिवार का साथ दिया है